आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक स्पेशल रेसिपी आंवला की लौंजी। ये खटमीठी रेसिपी हर पराठे, पूरी सबके साथ एज अ साइड डिश बहुत ही टेस्टी लगती है और ये पूरी पराठों का टेस्ट भी डबल कर देती है। ये रेसिपी बहुत ही झटपट बन जाती है, आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। आंवला एज अ रॉ बहुत ही खट्टा होता है, हम ऐसे ही नहीं खा पाते हैं, इसलिए मैं आपके लिए ये स्पेशल रेसिपी लाई हूँ जिसकी वजह से आपको आंवला के बेनिफिट्स भी मिल जाएंगे और टेस्ट भी बरकरार रहेगा। इस रेसिपी में मैं आंवला के बेनिफिट्स के साथ साथ रेसिपी की पूरी डिटेल शेयर करूंगी, एंड तक देखिएगा। उससे पहले SG foodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। आंवला की लौंजी बनाने के लिए आपको लेने हैं यहाँ पे 200 ग्राम आंवला। बढ़िया आंवला की पहचान ये होती है कि ये हल्के रंग का होना चाहिए और कम से कम दागी होना चाहिए। पहले आंवला को धो लेंगे। अब आंवला की फाड़ियाँ हमें कट करनी है। देख सकते हैं इसके ऊपर हल्के रंग की लाइंस होती हैं, तो उसी पे कट मारेंगे और सारे पीसेस ऐसे कट कर लेने हैं हमें। बाकी सारे आंवला को भी ऐसे ही कट कर लेंगे। अब हमने चॉपिंग कर ली है। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून Sarso ka tel. इस रेसिपी में टोटल 2 टेबलस्पून Sarso ka tel डलेगा। मैंने 1 टेबलस्पून अभी डाला है, 1 टेबलस्पून मैं बीच में डालूंगी। अब डालेंगे चुटकी भर Hing, साथ ही डालेंगे एक चौथाई टीस्पून methi dana, एक चौथाई टीस्पून सरसों, एक चौथाई टीस्पून jeera. अच्छे से सौटे कर लेंगे। एक चौथाई टीस्पून kalonji, 1 टीस्पून dhaniya powder। बाकी सारे मसाले भी डाल देंगे ताकि अच्छे से भुन जाएं। आधा टीस्पून haldi, haldi से बहुत ही अच्छा कलर आता है। एक चौथाई टीस्पून lal mirch, एक चौथाई टीस्पून नमक, 1 टीस्पून saunf। Saunf ठंडी रहती है और बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इससे, डाइजेशन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। सारे ingredients को अच्छे से mix करने के बाद इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून kali mirch। Kali mirch से तीखापन आता है इस रेसिपी में। 1 टेबलस्पून Sarso ka tel ऐड कर दूंगी। तो टोटल मैंने यहाँ पे 2 टेबलस्पून ऑफ Sarso ka tel लिया है इस रेसिपी में। कमाल की रेसिपी है ये, बहुत सारे ingredients इसमें डलते हैं पर बहुत जल्दी बनती है ये रेसिपी। बबल्स आ गए हैं, आप देख सकते हैं। तो इस समय ऐड कर देंगे आंवला जो हमने कट करके रखा था।
आंवला ऐड करने के बाद अच्छे से सौटे कर लीजिए ताकि जो मसाला है आंवला पे अच्छे से कोट हो जाए। झटपट बनने वाली इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार ही अगर इस रेसिपी को बना लेते हैं तो इसकी शेल्फ लाइफ वन मंथ है अगर आप इसको फ्रिज में स्टोर करते हैं। जब आंवला मसाले में कोट हो जाए तो इसको लिड से कवर कर देंगे और बीच-बीच में उखाड़ के चेक करते रहेंगे ताकि ये अच्छे से पकते रहें और पानी के छींटे डालते रहेंगे ताकि आंवला जल्दी पके। देखिए जैसे मैं करके दिखा रही हूँ, ज़्यादा पानी नहीं डालना, हल्का सा छींटा डालना है। पानी डाल के आप इसको लिड से कवर कर दीजिए ताकि ये जल्दी पके। 10 मिनट के अंदर ये बहुत सॉफ्ट हो जाएंगे। जो लिड पे पानी इकट्ठा हो रहा है वो स्टीम की वजह से हो रहा है, वो भी इसमें ऐड कर दीजिए, आंवला जल्दी पकेंगे। 10 मिनट बाद ये आंवला जो है वो सॉफ्ट होने लगेगा तो इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून भुना जीरा, एक चौथाई टीस्पून ही kala namak। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। भुना जीरा और kala namak बाद में डालते हैं क्योंकि इसका फ्लेवर बना रहता है लौंजी में, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देते हैं ये। ये स्पेशल सीक्रेट है, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। फिर से लिड से कवर कर देंगे और 2-3 मिनट बाद आप चेक करेंगे तो ये आंवला बिल्कुल पक जाएगा। 20 से 30 ग्राम तक आप गुड़ डाल सकते हैं, जितना खटमीठा स्वाद आपको चाहिए। मैंने यहाँ पे 25 ग्राम गुड़ डाला है, कूट के उसको तोड़कर, ताकि जल्दी से अच्छे से मेल्ट होके ये मिक्स हो जाए। इस रेसिपी में जितने भी इंग्रेडिएंट्स चले हैं सब ही फ़ायदा करते हैं। जैसे आंवला इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत बनाता है, डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग करता है, हड्डियां मजबूत करता है। ऐसे ही जागरी यानी कि गुड़ सर्दी खांसी में राहत देता है, जोड़ों के दर्द को कम करता है, डाइजेशन के लिए तो बहुत ही बढ़िया है, हृदय उसके लिए भी बहुत ही अच्छा है। तो इस रेसिपी में आपको टेस्ट भी मिलेगा और हेल्थ भी। देखेंगे आप धीरे धीरे गुड़ ने पानी छोड़ दिया है। अब आप इस समय हाई फ्लेम पर रख सकते हैं, पर अच्छे से मिक्स करते जाएंगे, अच्छे से सौटे करते जाएंगे। बस रेडी होने वाली है ये 1-2 मिनट में रेसिपी। 1-2 मिनट हाई फ्लेम पर सौटे करेंगे और गैस को बंद कर देंगे, नहीं तो ज़्यादा चिंगड़ जाएगी ये। बिल्कुल रेडी है ये सर्व करने के लिए पराठा और पूरी के साथ। अगर आप चाहते हैं कि आपकी कोई फेवरेट रेसिपी मैं अपने शो पे लेके आऊं तो आप मेरे साथ शेयर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी रेसिपी मेंशन कीजिएगा, मैं आपके नाम के साथ वो रेसिपी को ज़रूर लाऊंगी। कमेंट बॉक्स में मुझे ये भी बताइएगा कैसी लगी आपको ये रेसिपी। अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिएगा इस रेसिपी को। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.